आज बुराई पर अच्छाई का दिन है, ठीक है? तो ऐसे में यहाँ पर रावण का पुतला दहन नहीं किया जाता बल्कि रावण की पूजा की जाती है। ऐसे विवाद की स्थिति नहीं बनती कभी।
हिंदुओं का देश है, किसी और का देश नहीं है। मुसलमान यहाँ पे कभी पैदा नहीं हुए थे। जो इस गांव के मुखिया हैं, सरपंच हैं, उनसे पूछिए ना उनके फंड कहाँ जा रहे हैं।
ये कह रहे हैं सपा जैसा काम ही करना है तो बीजेपी को लाया
बिहार का मेदिन हल्का था।
मुस्कुरा कह रहा है, समस्या होती है तो अखिलेश वाले हैं फिर भी मुस्कुरा के तेल डलवा रहे हैं। 2022 में मौका है, चौका मार दीजिए।
हाँ तो वही है, akhilesh yadav ने भी जो भी किया हो उसके सरकार में कम से कम तेल के दाम तो नहीं बढ़े थे।
Yogi जी आएंगे। Yogi जी,
akhilesh yadav, akhilesh yadav, akhilesh yadav.
Yogi.
तो इस वक्त जैसे कि हम लोग मौजूद हैं, बिसरख गांव है, ये अपने आप में एक अलग पहचान रखता है ये गांव। ये एक ऐसा गांव है जहां जब देश में हर जगह रावण दहन की बात की जा रही है, वहां यहां पर शोक की बात की जा रही है। बताया जा रहा है कि जैसे बाकी दिन खुशियों का माहौल रहता है वैसा आज कुछ नजर नहीं आएगा। लेकिन ऐसे में काफ़ी लोग भी हमारे साथ मौजूद हैं। अब मौका भी है कि 2022 विधानसभा चुनाव जो है वो बिल्कुल सर पर आ चुके हैं, तो कोई मौका हम नहीं छोड़ते जहां पर लोगों से उनकी राजनीतिक क्या सूझबूझ है, क्या जानकारी है, क्या कुछ वो लोग कहना चाहते हैं, उसको जानने में कभी पीछे नहीं हटते। तो ऐसे में आज हमने सोचा कि आए थे मंदिर को यहाँ पर आपको बताने दिखाने। ऐसे में काफ़ी लोग भी हमारे साथ मौजूद हैं जिनसे बातचीत करेंगे और जानेंगे कि आखिर यहाँ का माहौल क्या है, माहौल क्या कह रहा है यहाँ पर। तो वो जानने के लिए सबसे पहले आपसे शुरू करते हैं। नाम बताइएगा सबसे पहले अपना।
मेरा नाम आनंद गौतम है और मैं बीएसपी का सेक्टर अध्यक्ष हूँ, बिसरख का ही मूल निवासी हूँ।
तो पहले ही नेता निकले,
बता देने में फ़ायदा रहता है ना हमेशा।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ये ईमानदारी जो है ये नेताओं की पहचान होनी चाहिए। आपने बड़ा बढ़िया किया कि पहचान के साथ पद भी बता दिया। चलिए ये बताइए क्या कुछ कर रही है यहाँ बीएसपी अभी?
बीएसपी यहाँ पे किसान की जो आबादी का निस्तारण है और जो प्लॉट परसेंटेज के अभी तक नहीं मिले हैं, यहाँ 2007 में 8 में अधिग्रहण जमीन कर ली गई है, वो आज तक किसानों की आबादी को पूरी तरह नहीं छोड़ा गया है, उनको परसेंटेज का लाभ नहीं मिला। जो भूमि ने जिन पे आज तक कोई ज़मीन ही नहीं रहने के लिए उनको आज तक वो भी नहीं मिल पाया है।
प्रमुख मुद्दा क्या है इस गांव का? बिसरख की बात करूं तो क्या मुद्दा है यहाँ का?
मुद्दा ये यहाँ पे कोई जी विकास इतना खास तरह हो नहीं पाया, जैसे हमारे विशाल मंदिर रावण का जन्मभूमि है, इस तरह खाद हाँ, इसलिए इस, इस रावण का भी जो विशाल वर्ल्ड में माना जाता है इस मंदिर को, इतना यहाँ पे विकास नहीं है जैसे बिसरख को मशहूर जानता है पूरा।
हम्म, ये मंदिर, ये मंदिर की बात कर रहे हैं ना? ठीक है, ये बताइए पूरे देश में जब बात हो रही है कि आज बुराई पर अच्छाई का दिन है, ठीक है, तो ऐसे में यहाँ पर रावण का पुतला दहन नहीं किया जाता बल्कि रावण की पूजा की जाती है।
जी
ऐसे में विवाद की स्थिति नहीं बनती कभी बाकी लोगों के साथ?
नहीं, हमारे यहाँ पे आज तक रावण जी की पूजा ही हुई है, आज तक कोई ध्यान नहीं करा गया, आज तक कोई यहाँ रावण जलाता नहीं है।
अच्छा, रावण की भी पूजा होती है, राम जी की भी पूजा होती है,
हाँ, राम पूजा, राम जी की पूजा होती है, बाकी हम सबको मानते हैं। रावण जी हमारे मूल निवासी बंसल है हमारे इस बिसरख गांव के, इसलिए उनका कभी भी यहाँ पुतला नहीं जलाया जाता।
ठीक है, इसलिए पुतला नहीं जलाया जाता, मतलब सबकी पूजा होती है यहाँ, बस रावण दहन नहीं किया जाता, बाकी पूजा सबकी होती है।
हाँ, सबकी पूजा होती है, दहन नहीं किया जाता, सबकी होती है।
ठीक है, आप कहाँ से हैं?
मैं यही बगल वाला गांव से है, नाम साधन है मेरा।
नाम, नाम बताइएगा अपना। हम्म,
आ, देखो, जाति धर्म और राजनीति इसमें परे है सब कुछ, भावना सबका अलग अलग होता है।
मेरा जैसे मेरा अब राजनीति में आए हो मंदिर के सामने, तो राजनीति में एक चीज़ ये है भाई, देखो जो सिक्योरिटी देगा वोट उसी को जाएगा, जो सुरक्षा देगा उसी को वोट जाएगा।
क्या भावना है आपकी? कौन दे रहा है सुरक्षा?
जो भी पार्टी देगा। हमने इसी साल इत, इतने सालों से जो देख के आए हैं, नहीं, अभी तक तो उसी हिसाब से लाइज नहीं मिला, किसी को नहीं मिला।
किसी ने दी सुरक्षा अभी तक? जो सुरक्षा आपको चाहिए वो मिली नहीं, क्या क्या चाहिए सुरक्षा?
नहीं, खाली मेरे सुरक्षा की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, मैं समस्त महिला सुरक्षा या बच्चे का, जैसे कि अपहरण से लेकर डकैती तक यहाँ पे बहुत सारा
महिला सुरक्षा की।
बहुत बुरा हो रहा है।
वो, हो, हुआ था एक टाइम, धीरे धीरे कमती में आ रहा है।
किसमें हुआ था? सपा, सपा सरकार में हुआ था।
चाहे माया मायावती से कमती आया, अखिलेश जी से कमती, अभी योगी से भी कमती आया है। अभी देखिए चारों समय के साथ सब कुछ डेवलप हो रहा है, तो धीरे धीरे विकास की ओर भी उत्तर प्रदेश बढ़ रहा है।
आप कह रहे हैं समय के साथ कम होता जा रहा है।
आगे देखना पड़ेगा इस साल चुनाव में किसको क्या मतदान हुए।
कहाँ विकास हो रहा है? ये देखिए आपके ये मंदिर इतना प्राचीन मंदिर है, यहाँ लोग दूर दूर से आते हैं। ये देखिए सड़क का हाल बेहाल है बिल्कुल।
भैया हमारा देश विशाल बड़ा देश है, एकदम से नहीं हो जाएगा।
छोटे छोटे बिसरख जैसे गांव से मिलकर ही तो देश बनता है।
हम 135 करोड़ आबादी वाला देश है, छोटा सा एक देश है, और जहाँ पे
जी मैडम कुछ कह रही हैं। हाँ
I am also from BJP and मेरी यहाँ पे इंडस्ट्री है और 2010 में मैंने यहाँ पे अपनी फैक्ट्रीज लगाई थी। एक टाइम था कि लोग आके हमें डराते थे, धमकाते थे, और लेकिन इस क्षेत्र का विकास हुआ है। मैं महिलाओं के यहाँ पे बिजनेस करती हूँ, तो आज महिलाओं की स्थिति बहुत बेटर है, जो यादव सरकार में कभी नहीं थी और महिला मायावती के टाइम में थी। उन्होंने इस क्षेत्र का विकास किया। There is no doubt Mayawati ji ने बहुत विकास किया है, लेकिन जो इस गांव जो इस गांव के मुखिया हैं, सरपंच हैं, उनसे पूछिए ना उनके फंड कहाँ जा रहे हैं।
नहीं नहीं, बीच में बोल के देखिए, दबाओ नहीं, दवाई
आप देखिए मोदी जी को तो वो करे, लेकिन यहाँ के लोगों से पूछिए ना, वो क्या मिलकर विकास नहीं कर सकते इस गांव का?
नहीं, सही बात है।
हम सब में राम और रावण है।
सरपंच, मुखिया, प्रधान, हाँ।
और एक ज़माना था कि लोग यहाँ पे लड़कियों की चुन्नियाँ खींच खींच के ले जाते थे। मैंने अब बहुत सारी लड़कियों को रेस्क्यू किया, मेरी एनजीओ है, लेकिन आज की डेट में चप्पे चप्पे पे पुलिस है। और वृंदा शुक्ला मैम और रजनी मैम और जो श्रद्धा पांडे मैम है, जो जो अब यूपी की पुलिस काम कर रही है, कभी नहीं किया, चाहे ट्रैफिक पुलिस हो चाहे
बीजेपी में कब आना हुआ, कब पार्टी में कब आ गए आप?
मैं हम लोग तो जनसंघी हैं, मेरे दादा नाना सब जनसंघी।
अच्छा, आप संघ से ही हैं, पारिवारिक।
और जो मेरे मेरे जो चाचा हैं हरबंस, श्री हरबंस कपूर, वो देहरादून से विधायक हैं और उनका नाम है Guinness book of world record में।
हाँ
तो जो सरकार तो बहुत सारे,
देखिए कितनी छोटी सी दुनिया है। थोड़े दिनों पहले ही हमारी हरवंश जी के हम वहीं गए थे, उसी एरिया में थे, वहीं हम नाम ले रहे थे, वहीं बातचीत कर रहे थे, और आज आप उनके परिवार से मिल गए हो।
और हम लोगों ने जो रावत जी भी थे उनके साथ शाखा लगाते थे, तो लेकिन हिंदुत्व ने जितनी आज तरक्की की है उतनी कभी नहीं की।
ये सही बात है, ये देश हमारा है, ये हमारा ही देश है, हिंदुओं का देश है, किसी और का देश नहीं है। मुसलमान यहाँ पे कभी पैदा नहीं हुए थे।
अच्छा ठीक है, इसको और थोड़ा सा आज देखिए इनका दिन भी दशहरे का है तो इस पर और थोड़ी चर्चा कर लेते हैं कि बुराई पर अच्छाई की जीत की बात होती है, दशहरे का दिन है तो रावण जलाने का मतलब होता है एक प्रतीकात्मक तरीका है कि देखिए बुराई पर अच्छाई की जीत होगी, लेकिन यहाँ पर वो चीज़
देखिए रावण, जो रावण जी थे, he was very intelligent and very powerful, लेकिन जब हम अपनी पावर्स में गलत यूज़ करते हैं तो उनका हमें पुतला दहन करना पड़ा। अदरवाइज़ जब राम श्री राम ने जाके वहाँ पे पूजा की थी तो उन्होंने रावण को ही बुलाया था, क्योंकि वो बहुत होशियार इंसान थे, बस एक अपनी ईगोज पे नहीं जीत पाए।
आज के परिप्रेक्ष्य में बात करूं तो राजनीति में जो सत्ता में होते हैं अगर अहंकार पाल लेते हैं तो उनके साथ भी समस्या होने लगती है। ठीक है, आप लोग मंदिर से अंदर दर्शन करके आ रहे हैं, नाम बताइएगा आपका।
रजत सक्सेना।
ठीक है, रजत सक्सेना जी कहाँ से हैं आप?
मैं बेसिकली तो रामपुर से बिलोंग करता हूँ, यूपी से। अभी यहाँ पर Sai urban society near by Gaur city में रहता हूँ। यस,
ठीक है, ये बताइएगा यहाँ पर आप आते जाते हैं, आप बता रहे थे कि काफ़ी सालों से आपका यहाँ पर आना जाना है, इस मंदिर में आना जाना है, तो हाँ कितने
लगभग सात आठ लगभग सात आठ साल से हम लोग जो है यहाँ पर, मैं और मेरे
तो क्या समझते हैं इस चीज़ को, क्या समझते हैं? क्योंकि हम बाहर कभी देखते हैं तो इस चीज़ को समझ नहीं पाते, बड़ा सुन के आश्चर्य होता है कि एक ऐसा गांव है जहां पर रावण की पूजा की जाती है, पुतला दहन नहीं किया जाता, रामलीला का मंचन नहीं किया जाता, तो इसको किस नज़र से देखते हैं?
देखिए सारी सरकारें आई, बी एस पी हो, उसके बाद समाजवादी हो, फिर उसके बाद बीजेपी आई है। अपेक्षाएं बहुत रही हैं, सबकी महत्वाकांक्षाएं कभी ख़त्म नहीं हो सकती। कुछ इम्प्रूवमेंट्स हुए थे पहले के मुकाबले, जो है काफ़ी इम्प्रूवमेंट्स हुए हैं, ठीक है। सुरक्षा की दृष्टि से देखा जाए तो अब काफ़ी अलर्ट है पुलिस वगैरह, क्योंकि पहले तो यहाँ पर डर लगता था निकलते हुए रात के समय में, मतलब विंटर्स की अगर मैं बात करूँ तो सात बजे के बाद में यहाँ का एरिया जो है बिल्कुल सुनसान होता था, जो कि आज पुलिस पेट्रोलिंग कर रही है। तो सुरक्षा की देखा जाए तो अब इम्प्रूवमेंट है।
आप मतलब मैं समझ गया आपकी बात, आपकी बात समझ गया, आप घुमा फिराकर जलेबी बनाकर बीजेपी की बात करना चाहते हैं जी, ठीक है।
नहीं नहीं नहीं, बीजेपी की बात नहीं, इम्प्रूवमेंट की बात कर रहा हूँ मैं।
हाँ,
अपेक्षाएं सभी सरकारों से रही हैं और रहेंगी, क्योंकि हम पब्लिक है, डेमोक्रेसी है, वोट देना हमारा फ़र्ज़ है। लेकिन जिससे हमारी उम्मीदें ज़्यादा रहती हैं, उस उम्मीद पे खरा कौन उतर रहा है, पब्लिक यही देखती है अल्टीमेटली कहीं ना कहीं।
कौन खरा उतर रहा है,
अभी देखिए सुरक्षा की दृष्टि से देखा जाए और हिंदुत्व के खतरे से देखा जाए, हर दृष्टि से देखा जाए, क्योंकि मैं सपा सरकार में भी देखा हूँ, मैं बहन जी की सरकार में भी देखा हूँ, मैं बीजेपी की सरकार में भी देखा हूँ मैं।
हर दृष्टि से देखकर बताइए।
इस समय सुरक्षा की दृष्टि से थोड़ा ठीक है, उससे पहले मैम ने जो बोला था असुरक्षा, देखिए महिलाओं का असुरक्षा, इवन सपा सरकार में आप थानों में जाकर देखिएगा कि पुलिस तक से अभद्र व्यवहार किया जाता था, आपको भी पता होगा, आप मीडिया में हैं, क्योंकि मैंने आंखों देखी ये बात बताई है आपको।
बार बार सुरक्षा की बात करें, आप असुरक्षित कब थे?
तो वो कहीं ना कहीं काफ़ी इम्प्रूव हुआ है वो चीज़ जो है। अब हम पुलिस से बिल्कुल, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर हम अपने हाथ में नहीं ले सकते हैं बिल्कुल। तो उस सबसे पहले महिलाओं की सुरक्षा, बच्चों की सुरक्षा, बिजली, सड़कें मुहैया कराना, धीरे धीरे इंप्रूवमेंट हो रहा है हर चीज़ में, ऐसा नहीं है कि एकदम चेंज हो जाएगा। और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं लोकल स्थानीय नेताओं पर भी डिपेंड करती हैं काफ़ी कुछ।
ठीक है, आप कह रहे हैं बदलाव आ रहे हैं, ठीक है, बदलाव आ रहे हैं, ये कह रहे हैं आप बदलाव आ रहे हैं, ठीक है।
हाँ।
ये तो जिनसे मैं बात कर रहा हूँ सीधे मुद्दा सुरक्षा की तरफ ले जा रहे हैं, तो सुरक्षा में ठीक है सुधार हुए हैं, वो अलग विषय है, लेकिन ये बताइएगा कि यहाँ पर आप माहौल क्या समझ रहे हैं, क्या माहौल है यहाँ, क्या फिजा बता रही है यहाँ की?
सबसे पहले तो मैं आपके चैनल के माध्यम से सभी को दशहरे की शुभकामनाएं देना चाहता हूं।
असत्य पर सत्य की जीत, ये एक छोटी सी कहावत नहीं है, इसकी डिटेल में जाएंगे तो आप बहुत बड़ा संदेश मिलता है इसकी वजह से।
हम्म हम्म
तो रही बात राजनीति की,
क्या संदेश दे रहा है ये फिर मंदिर, क्या संदेश देता है?
मंदिर, मंदिर ये संदेश देता है कि रावण जी बहुत बुद्धिमान थे, बहुत शक्तिशाली थे, पर एक मोड़ आया कि उनमें अहम आया, मैं आया, वो गलत रास्ते पे चले। तो गलत रास्ते पे चलने पे ऐसा नहीं है कोई शक्तिशाली और गलत रास्ते पे चले और तो उसका उसके बाद में उसका नाश ना हो। तो उनका नाश, सर्वनाश होने का रीज़न वही था, उनमें अहम आ गया था। अहम की वजह से ही आज वो
तो पब्लिक क्या बोल रही है यहाँ पर, वो छोड़िए, ये बताइए पब्लिक क्या बोल रही है, किस पार्टी का है?
बीजेपी हटाओ।
अभी तो अभी तो सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ जो, जो नीचे से एक छोटे से गांव, तहसील, जिला प्रमुख से राज्य और सेंट्रल गवर्नमेंट से जाते हैं, सिर्फ और जीबी, सिर्फ और सिर्फ
बीजेपी हटानी है। मैं देख रहा हूँ कि कोई खुलकर नहीं बात कर रहा। एक नेताजी थे, उन्होंने तो खुलकर बता दिया बीएसपी है, बाकी कोई खुलकर नहीं बता रहा है।
जी हम मेरा ये मानना है कि हम Yogi Yogi जी Yogi जी को दोबारा मौका एक देना बहुत आवश्यक है, जिस प्रकार मोदी जी को दिया गया था।
नहीं, ये भी देखिए बीजेपी बता दिया, खुलकर बताइए। हाँ ठीक है, बीजे ठीक है, बीजेपी।
मेरा
हाँ
हाँ, मैं खुल के ही बात करना चाह रहा हूँ। मैं एक स्टेप बाय स्टेप आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ।
हाँ, लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट नहीं, सीधे गंतव्य तक पहुंचते हैं। चलिए बताइए।
चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट हो, चाहे नीचे क्या स्टेट गवर्नमेंट हो, सब जगह बीजेपी का ही आने वाला माहौल होगा।
ठीक है ठीक है, यही तो पूछ रहा था काफी देर से। हाँ आप बताइए, काफी देर से आप समझ रहे हैं चीज़ों को, मुस्कुरा भी रहे हैं। ठीक है, आप बताइएगा कि क्या है यहाँ का माहौल, क्या है। ठीक है, ये देखिए जगह आज खास भी है और खास जगह पर हम लोग भी मौजूद हैं, तो खुलकर बताइए कि क्या माहौल लग रहा है यहाँ का।
यहाँ का माहौल अभी तक तो दस सालों में बीजेपी का था। सांसद भी यहाँ बीजेपी के हैं और विधायक भी बीजेपी के हैं। देख लो पाँच सात साल से तो हमारे सात साल आठ साल से ये रोड आज तक कंप्लीट नहीं हुई है।
ठीक है, अब आप आ जाइए, अब आप आइए, आप आइए, अब आप आइए, आप आइए।
और बीजे
अरे बीजेपी का डटकर मुकाबला करिए भैया, ऐसे कैसे? ठीक है, हाँ।
बीजेपी का कार्यकाल महिलाओं से लेके सुरक्षा, चाहे हाथरस हो, चाहे कानपुर कांड हो, अपहरण देख लो,
तो इससे पहले सपा सरकार में ऐसे कांड नहीं होते थे।
हुए हैं। सपा में हुए तो सपा को इसीलिए हटाया गया था कि सपा से बेस्ट काम करेगी सुरक्षा के मामले में, हर मामले में। लेकिन सप, जब सपा जैसा काम ही करना है बीजेपी को तो बीजेपी को क्यों लाए हैं?
ठीक है, ये कह रहे हैं सपा जैसा काम ही करना है तो बीजेपी को लाया क्यों गया?
घर का वेदी लंका ढाई,
कौन है भेदी?
आप ही सुन लीजिए, आपका सामने ही है। सो कहने वाले देखिए, हमारे 135 करोड़ की आबादी है, पाँच साल में चुटकी से नहीं हो जाता सब कुछ। जो लोग पचास साल से राजनीति की है यहाँ पे, उन्होंने कुछ उखाड़ नहीं पाया।
अभी उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं, तेईस करोड़, ठीक है, हाँ
हाँ, उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हो, उत्तर प्रदेश में सपा कितना दिन था, बसपा कितना दिन था, बीजेपी कितना दिन था, आपको भालो बहुत पता है ये चीज बहुत
भाई साहब की बात का अभी।
लेकिन बीजेपी पाँच साल आया, उम्मीद हमारा बहुत कुछ था, भाई साहब जैसे बोला बहुत कुछ उम्मीद था, खड़ा नहीं उतर पाया, लेकिन 99% उतर रहा है। एक आध एक आध।
ठीक है, ये कह रहे हैं खरा उतर रहा है नाइन्टी नाइन परसेंट।
ऐसा है नाइन्टी नाइन एक परसेंट भी खरा नहीं उतरा। जो भी आज उत्तर प्रदेश को चमकाने का काम करा बहन कुमारी मायावती जी ने करा है, और किसी ने इतना नहीं करा उत्तर प्रदेश के
किसी ने नहीं किया?
akhilesh yadav ने किया है।
नहीं नहीं,
अच्छा, akhilesh yadav ने किया, ये कह रहा akhilesh yadav ने किया, ये
akhilesh yadav ने नहीं, जितने भी हाईवे बनाए हैं, जो कॉलेज बनाए हैं, बालक इंटर कॉलेज को दिया, जैसे राष्ट्रीय को नाम देने का, गौतम बुद्ध यूनिवर्सिटी बनाई, बताइए
ये कह देंगे अभी मेट्रो इन्होंने बनाया, हाईवे इन्होंने बनवाया।
कुछ नहीं। महामाया हाईवे उनके मायावती जी के नाम पर रखा गया। जितना उत्तर प्रदेश में विकास मायावती जी ने करा और उनको पांच बार मुख्यमंत्री से कोई नहीं रोक सकता।
ठीक है, कोई नहीं रोक पाएगा, बता रहे हूँ।
akhilesh yadav मुख्यमंत्री बनेंगे इस बार। युवा
क्या बने, क्या है उनके पास, है क्या, क्या, क्या किस चीज को समझ रहे हैं आप?
मायावती, मायावती जी ने बनाया है, बात सही है, लेकिन
हाँ,
बुजुर्गों का आशीर्वाद, युवाओं का साथ।
घोटाला भी मायावती की सबसे ज्यादा है। घोटाला जी मायावती जी की सबसे ज्यादा है। आपने
घोटाला है तो फिर बीजेपी ने क्यों नहीं इनको जेल में डाल दिया? डाल दे, सरकार में है, सत्ता में है।
आपको तो पता ही है ना सब कुछ यहाँ पे राजनीति कैसे चलता है।
हाँ, कैसे चलता है?
जो घोटालाबाज है उसको, उसको मुंह पे कोई बोल नहीं पाते क्या?
अरे सत्ता में फिर क्यों हो भैया? सत्ता में है ना बीजेपी। बीजेपी अगर सत्ता में है, इन्होंने घोटाला किया है,
केस तो, केस तो चल रहा है, घोटाला वाला केस तो चल रहा है अभी भी, वो तो कोर्ट में ही चल रहा है अभी भी, अभी चल रहा है उसको।
कोर्ट पे विश्वास है, कोर्ट पे विश्वास है तो आरोपी है, आरोपी तो कोई भी हो जाता है, आरोपी तो आपको भी बना दिया जा सकता है, ठीक है।
अभी ऑब्वियसली विश्वास है, ऑब्वियसली हंड्रेड परसेंट है। हम न्याय, न्याय, न्यायालय को, न्यायालय को हम लोग समझते हैं जी।
हम्म,
हमारे गौतम बुद्ध नगर से तीन विधानसभा लगती है, सेक्टर छः, बासठ दादरी और जेवर, तीनों जेवर गौतम बुद्ध नगर से बहन कुमारी मायावती विजय होकर जा रही हैं तीनों सीट पे, और मुख्यमंत्री वो बन रही हैं। क्लियर हमें पता है सब चीज़ के बारे में, हमें पता है।
किसने बताया आपको?
हम अपने दो हज़ार सात की देख लो, पूर्ण बहुमत से सरकार बनी थी, अब फिर उनकी बन रही।
2017 देख लो, 2012 देख लो, तो 2007 क्यों देखे जाके इंसान?
मैं बता रहा हूँ ना आपको, परिवर्तन आता है, कुछ काम गलत हो जाते हैं, किसी पे भी हो जाते हैं।
विधायक तक तो बचे नहीं, विधायक भी धीरे धीरे बहन जी ने बाहर करते गई, करते गई, करते गई।
अब आ जा, अब आ जाएंगे, कोई बात नहीं है, अब आ जाएंगे। बहन जी ने साफ शब्दों में बोल दिया कि उत्तर प्रदेश का चमकाने का काम करेंगी वो, जो उन्होंने महापुरुषों को मूर्ति स्थापना जो भी करनी थी वो कर दी है।
सपा तक ठीक है, ये इनका कुछ दिख रहा है आपको? मायावती जी का कुछ दिख रहा है?
जो अपना पुतले लगा के, अपना पुतले लगा के पार्क बनाता है, उनको क्या समझ में आता है भैया? हमें तो
भैया ये तो बड़ा गंभीर विषय है।
जितने भी महापुरुषों को नाम को दिखाने वाली वो बहन कुमारी मायावती अब केवल उत्तर प्रदेश का चमकाने का काम करेंगे उन्होंने।
महापुरुषों को कैसे, मतलब महापुरुषों को कैसे मूर्ति महापुरुषों की लगवाई, तो खुद की भी तो मूर्ति लगवा ली,
हाँ, मूर्ति महापुरुषों की लगवाई है, ये बात आपको बिल्कुल ठीक कह रहे हो, गलत नहीं है।
गलत है ये चीज। मतलब
वो उन्होंने अपने माइंड से वो पढ़ी लिखी है, उन्होंने एल एल बी उन्होंने करा रखी है, पी सी एस की
एलएलबी करने से क्या मूर्ति लगवा लेंगे क्या? एलएलबी तो कितने लोगों ने करी है भैया, एलएलबी तो मैंने भी करी है।
मैं ये बोलना चाहूँगा, जितनी जितनी मूर्तियां यहाँ पे नोएडा में लगाई गई हैं हाथियों की, उसमें हमारा अस्पताल
हाँ, हाथियों ने भी एलएलबी करी है, हाथियों ने भी एलएलबी करी है,
हाथियों की थोड़ी लगी है। जितने महापुरुष हैं, सती राम शिवाजी होए, काशीराम जी होए, काफी जो महापुरुष हैं, बाबा साहब होए, जिन्होंने भारत का संविधान लिखा, सबकी है।
ठीक है, ठीक है, उनकी समझ में आती है महापुरुषों की। मायावती जी की क्यों लगवाई? एलएलबी करी है इसलिए।
इतना एरिया, इतना स्पेस जो है उसमें हमारा अस्पताल, मुख्य सुविधाएं हमारी अस्पताल की बहुत चरमरा रही हैं उत्तर प्रदेश के अंदर।
नहीं नहीं नहीं, वो
आप अगर देखें, सबसे पहले अस्पताल, उसके बाद में शिक्षा, दो चीज़ों का बहुत अच्छा विकास हो सकता था उस जगह में, लेकिन
बस यही है कि जो है महात्मा खुद नहीं सुरक्षित हैं। इलाहाबाद में, प्रयागराज में आपने देखा है कि अभी नरेंद्र गिरी जी को मार दिया गया है। बीजेपी की यही राज है।
वो तो जांच का विषय है, अभी आप कहाँ उसको एकदम आप उसमें फैसला सुना रहे हैं।
वो उसका राजनीतिकरण करना ठीक
जांच, जांच का विषय तो है, जांच चल रही है, लेकिन सुरक्षा के मामले में कहाँ रही? ये एक सौ, एक सौ दो को एक सौ बारह बनाने से सुरक्षा नहीं हो जाएगी।
प- प- पुलिस आए दिन जो है उसको
102 तो कभी था ही नहीं, 100 था।
एक बात भाई, बात बताइए, कोरोना काल आया, अब योगी जी राम मंदिर का फैसला आ, आ गया है, 2024 में फाइनल हो जाएगा। एक बात होती है, पहले भगवान साथ देगा, सुनिए सुनिए, पहले भगवान साथ देगा या हॉस्पिटल साथ देंगे?
बढ़िया है ना, राम मंदिर बन रहा है। हाँ
जितनी हॉस्पिटल हैं, हॉस्पिटल स्कूल हमें
नहीं नहीं देखिए नहीं देखिए देखिए आप आप नहीं नहीं आप समझिए समझिए समझिए, दो दो चीजों को दो चीजों का मिला रहे हैं।
हाँ
आस्था भी अलग चीज है, आस्था भी उतनी जरूरी है, आस्था भी उतनी जरूरी है।
आस्था, आप किसी आस्था से खिलवाड़ नहीं कर सकते।
आस्था इत, इतनी जरूरी नहीं है जितनी शिक्षा और रोजगार जरूर है।
तो आप मंदिर क्यों आए? आप आज अस्पताल क्यों नहीं, इधर उधर क्यों नहीं घूम रहे हैं आप, उसमें क्यों नहीं योगदान दे रहे हैं?
मंदिर एक
आप मंदिर क्यों आ रहे हैं फिर?
योग मंदिर आ रहे हैं, हमारा गांव का एक अलग हिसाब है। बाकी
ठीक है, तो अयोध्या जो है, जो राम जी को मानते हैं, तो अयोध्या में अगर मंदिर बन रहा है तो उसमें क्या समस्या है फिर?
जय जय।
समस्या हम नहीं बता रहे, समस्या नहीं है कुछ भी।
नहीं नहीं, ये कोई तर्क नहीं हुआ कि ये कह रहे हैं कि राम मंदिर ना बनता अस्पताल बन जाता, ये कोई तर्क नहीं, आस्था एक विषय है।
मैं ये कह रहा हूँ शिक्षा रोजगार पे ज्यादा होना चाहिए। शिक्षा
आस्था का एक विषय है।
इन्होंने बात कोरोना की की है, तो मैं मैंने मैं कोरोना पे छोटे से एक बात बोलना चाहता हूँ।
कोरोना की की है मैंने, कोरोना पे बोला है मैंने।
हमारा देश भी कोरोना से बहुत अच्छे से लड़ा है, यूएसए अमेरिका तक को मात दी है, उससे भी अच्छा हमने कोरोना को हैंडल किया है। उसके बावजूद स्टेट गवर्नमेंट की बात करें, जैसा योगी जी ने योगदान दिया है कोरोना के मामले में, जैसा उन्होंने हैंडल किया है, कोई शख्स किसी भी मुख्यमंत्री ने किया हो तो बता दो। उनकी छवि इतनी अच्छी हुई उभर के आई कि बाहर के बाहर के देशों ने उनको ये रिकमेंड किया कि आप हमारे यहाँ आइए, थोड़े दिन हमें हैंडल हैंडल करके जाइए।
नहीं देखिए, मौतें तो देखिए, मौतें तो हुई, व्यवस्थाएं जो थी अव्यवस्थाएं के रूप में देखी गई, <coughs> ऑक्सीजन की भी कमी दिखी, तो थी ना समस्याएं तो थी।
वो सर्वव्यापी थी, खाली उत्तर प्रदेश में नहीं थी, वो सर्वव्यापी थी, पर उन्होंने जो हैंडल किया, जिस तरीके से किया,
सर्वव्यापी तो हर चीज थी, उनसे निपटना ही तो सरकार की जिम्मेदारी थी।
वो उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से हैंडल किया, बहुत अच्छे तरीके।
ठीक है, चलिए आपका ठीक है।
कहाँ नहीं बैठ पाए, रेलवे ट्रैक पे लोग मजदूर कट गए, पैदल गए। ये बता रहे हैं कि जो है कोरोना में बहुत बढ़िया काम किया बीजेपी ने। बीजेपी ने क्या किया, वो क्या बोले, सोनू सूद ने बेचारे ने काम किया, उसको भी जांच में बैठा दिए।
नहीं, अलग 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 बोल रहा हूँ।
हम्म
सोनू सूद का कुछ और मैटर है, इसके साथ इसको मत जोड़ो। उसका पास ब्लैक मनी है, ब्लैक मनी का
ठीक है, नहीं नहीं, सोनू सूद ने सोनू सूद ने सड़क पे उतर कर काम किया, अच्छा काम
मैं सोनू
जी हाँ, बहुत अच्छा काम था।
था। ठीक है, akhilesh yadav जी कहाँ थे?
अखिलेश सपा वाले सब जगह कर रहे थे, हर अपने
akhilesh yadav जी कहाँ थे? आप नेता तो अखिलेश जी को बताना रहे हैं ना, मुख्यमंत्री उनको बताना चाह रहे हैं, वो कहाँ थे?
जी बिल्कुल बिल्कुल। akhilesh yadav थे, क्षेत्र में थे, क्षेत्र में थे लखनऊ।
कहाँ थे? कहाँ क्षेत्र में थे? हम भी पत्रकार हैं भैया, हमें भी इतनी जानकारी है।
आप मुझे पता है आप पत्रकार हो, लखनऊ में थे।
कहाँ थे? कहाँ थे? लखनऊ में थे। लखनऊ में कहाँ एसी कमरा में बैठे थे?
बिल्कुल कार्यकर्ता काम कर रहे हैं ना। आ, यो,
कार्यकर्ता काम कर रहे हैं, नेताजी अंदर बैठ के आराम से एसी में सो रहे हैं।
Yogi जी, योगी जी कहाँ थे?
ठीक है, वाह भैया, यही
योगी जी
इन्होंने योगी जी की बात करूं, मैं योगी जी के बारे में बताना चाहता हूं कि योगी जी ने टीवी पे भी आपने देखा होगा, कभी नोएडा जाते थे, कभी दूसरी जगह जाते थे, कभी दूसरी जगह जाते थे।
मौज है, यही मौज है।
इतने होने के बावजूद खुद वो आइसोलेट रहे, फिर भी उन्होंने जग जग के बिल्कुल टेलीफोनिकली या वीडियो कॉलिंग कॉन्फ्रेंस के थ्रू उन्होंने पूरी तरह से ज़मीन पे रह करके उन्होंने काम किया है।
और प्रशासनिक तौर पर खूब सुविधाएं मुहैया कराई थी माननीय योगी जी ने कोरोना काल में।
हम्म
इस बात के लिए आप हर जिले के डीएम साहब से मांग।
चलिए ठीक है, उस पर उस पर ठीक है बात करेंगे, स्थानीय मुद्दों पर बात कर लेते हैं। ठीक है, स्थानीय मुद्दे को लेकर आपने क्या कुछ यहाँ पर लगता है कि बसपा ने कुछ करने की कोशिश की जिससे कुछ बदलाव ला सके, जिससे एक बार फिर से जो अपना जो जनादेश है उसको एक बार मजबूत किया जा सके, अच्छा है वो, ये इसके लिए क्या काम किया, जनाधार को बढ़ाने के लिए क्या काम किया आपने?
2006 2001 से लगा के आप, मैं आपको स्टार्टिंग से बताऊंगा ना यहाँ का क्या हुआ था।
आप हमेशा पीछे क्यों चले? हाँ,
2006 2004 के लगभग यहाँ पे कुछ भी अधिग्रहण नहीं था। बहन कुमारी मायावती की 2007 में आ, सरकार बनी पूर्ण बहुमत से।
जितना विकास हुआ है उसी सरकार तक हुआ, उसके बाद विकास बंद हो गया।
हाँ, फिर उसके बाद विकास बंद हो गया। ये बात आपकी सत्ता
2012 के बाद विकास बंद हो गया, कुछ नहीं बना यहाँ पर, कुछ नहीं हुआ फिर यहाँ पर।
क्या बनाया, एक भी नहीं हुआ यहाँ पे विकास उसके बाद में।
मैं सिर्फ एक बात कहना चाहूँगा, इस गांव का ये बहुत प्राचीन मंदिर है, जैसे मैंने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था। इस प्रा, इतना प्राचीन मंदिर होने के बावजूद जब विकास हो रहा था तो इस मंदिर का विकास क्यों नहीं हुआ? ये मैं बसपा के लिए नहीं बोल रहा हूँ, जैसे गौतम जी बोल रहे हैं, मैं और भी पार्टियों के लिए बोल रहा हूँ। लेकिन जब आपकी पार्टी थी, जब आप कह रहे हैं कि और जगह विकास हुआ था, तो आपकी पार्टी ने भी यहाँ पे तो विकास नहीं कराया ना।
यहाँ की सड़कें का वही हाल है, बदहाल सड़कें हैं अभी भी।
ये बड़ा साल है, ठीक है। हाँ,
ये तो दस साल से तो हम देख रहे हैं, दस साल से ज़्यादा हो गए हमें यहाँ पर।
तो ये तो फिर बीजेपी की भी गलती है, बीजेपी की सरकार है उसमें भी नहीं बना।
बिल्कुल बिल्कुल यहाँ के स्थानीय नेता जो हैं उनकी काफ़ी गलती है, लेकिन जो हमारे ब्लॉक स्तर के नेता हैं, सबसे बड़ी गलती मैं उनकी मानता हूँ कि उनको
विधायक कौन लगते हैं? तेजपाल नागर लगते हैं क्या?
नहीं, पंकज
हाँ,
तेजपाल नागर जी हैं
सिंह, पंकज
पंकज सिंह। अच्छा, पंकज सिंह की विधानसभा है।
यहाँ के पंकज नहीं है, यहाँ के तेजपाल हैं, बासठ दादरी विधानसभा में लगता है।
अच्छा पंकज, हाँ वही दादरी विधानसभा है ना ये। हाँ, तेजपाल नागर लगते हैं यहाँ के।
विधानसभा लगती है यहाँ के तेजपाल विधानसभा में लगते हैं, बासठ विधानसभा दादरी विधानसभा लगती है। नवेड़ा के हैं पंकज जी विधायक, राजनाथ सिंह के लड़के हैं, सेक्टर छः के विधायक, ठीक है जी।
हम्म, हाँ हाँ, पंकज सिंह, हाँ
और जेवर से हैं धीरेन्द्र ठाकुर जी। यहाँ पे भी कोई सही कोई विकास नहीं कर रहा।
कभी आते हैं तेजपाल नागर साहब आए हैं कभी यहाँ पर? कभी आए घूमने फिरने, कभी देखने?
हाँ आए थे, एक एक, एक बार आए थे यहाँ पे आके देख, मेरे से मुलाकात नहीं, मैंने बता रहे थे कि आए आ, क्या मैं मैं एक प्रिंटिंग प्रेस का भी काम चलाता हूँ, क्यों इससे
आपसे मुलाकात हुई? आप क्या कर रहे थे उनके आसपास? मूडी आदमी है आप, कभी इधर से उधर भी जा सकते हैं।
ऐसा आना हमारा ये होता है भाई,
नहीं नहीं, हाँ, योग्यता है।
यो, योग्यता ही सही तो मार खा रहे हैं, योग्यता नहीं जब तो कह रहे हैं।
अच्छा, तभी बीजेपी में नहीं जा पा रहा ये बात।
हाँ नहीं नहीं, बात बीजेपी, हम बीजेपी को गलत नहीं बता रहे, हमने आपसे ये कहा बीजेपी प्रेम है, नरेंद्र मोदी जी बढ़िया काम कर रहे हैं देश के
मन में प्रेम है, जगह मिलेगी तो।
देश प्रेम है तो बीजेपी से भी जरूर होगा।
लिए, कोई ऐसे गलत काम नहीं कर रहे वो। मैं राज्य की बात कर रहा हूँ अपने उत्तर प्रदेश की, मैं मोदी जी की नहीं बात कर रहा। मोदी जी हमारे राष्ट्रीय नेता हैं और राष्ट्रीय नेता ही रहेंगे, अच्छा काम कर रहे हैं देश के लिए।
<laughs> नहीं नहीं, देखिए ठीक है, नहीं ठीक है, नहीं ठीक है,
की बात कर रहा हूँ, Yogi जी के पास इतनी वो नहीं है जो ये बहन कुमारी मायावती जी कर देंगे, वो ये नहीं कर पाएंगे। मैं
ठीक है, मतलब आपके समझ गया, आपने हर जगह के जो विकल्प हैं वो खोल रखे हैं कि कभी भी कहीं भी मौका मिले तो चट लपक पट पहुंच।
हाँ
ठीक है, हाँ चलिए बढ़िया है। नहीं, ऐसे मौके विकल्प हमेशा बचे के रखने चाहिए।
रखने चाहिए।
मुस्कुरा के बोल रहे हैं आप। <laughs>
नहीं नहीं, ऐसे ऐसी कोई बात नहीं है। बहन कुमारी मायावती मुख्यमंत्री बनने जा रही है पांच दफे, ये मुझे पता है, पूरा विश्वास है।
और अगर नहीं बनी और Yogi जी फिर आ गए वापस तो फिर तो फिर तो कह ही देंगे कि हम तो प्रधानमंत्री जी के बारे में बोले ही थे, बीजेपी था।
नहीं बनी तो ये तो ये जनता तय करती है, वोटर तय करता है, वोटर को पता है मेरा विकास कौन करेगा, वो जनता तय करेगी। ये सब अपना अपना तो कहती है।
वोटर को पता है कि विकास कौन करेगा।
सबके साथ सबके विकास।
akhilesh yadav करेंगे, akhilesh yadav.
akhilesh yadav.
शौकी साहब शौकी है।
बहुमत से full flash
हाँ,
yogi adityanath और कोई नहीं है,
उसके अलावा कोई नहीं है।
repeat repeat माँगता है
कोई नहीं, कोई नहीं।
100% yogi adityanath ही अगले मुख्यमंत्री बनेंगे, क्योंकि अभी।
उत्तर प्रदेश फिर से योगी जी मांगते हैं।
ठीक है, मैं समझ गया, आप सब लोग एक ही स्वर में सुरक्षा की बात कर रहे हैं कि सुरक्षा में जो काम yogi adityanath ने किया है, और इसमें इसमें कोई कहने में हर्ज नहीं होना चाहिए।
आप ये देखिए
मैं काफी विधानसभाएं कवर कर चुका हूं, हर जगह सुरक्षा को सबसे प्रथम मुद्दा बनाया गया है
पश्चिमी
बहुत बहुत बहुत
कि सुरक्षा इस सरकार ने दी है, महिलाएं भी खुलकर बोलती है।
देखिए, आप देखिए पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कितने एनकाउंटर, योगी जी जितने भी गैंगस्टर हैं किसी को हावी नहीं होने दे रहे हैं। पहले की सरकारों ने आपको गुंडागिर्दी, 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 गुंडागिर्दी,
नहीं, एनकाउंटर देखिए, एनकाउंटर को आप किसी भी स्थिति में जायज नहीं ठहरा सकते। एनकाउंटर की वजह से ये स्थिति आ जाती है कि मनीष गुप्ता जैसे एक साधारण इंसान को भी मौत हो जाती है, उसको भी मारा जाता है।
आप ये देखिए कि गुंडागिर्दी, गुंडागिर्दी सर, सर गुंडागिर्दी चरम सीमा पर।
एनकाउंटर को हर लिहाज से ठीक नहीं, फिर कोर्ट का क्या काम है, फिर पुलिस ही अपने आप से निपटा देगी। हाँ,
आजम खान कहाँ पर हैं आज? आजम खान कहाँ पे हैं आज? सब लोगों को पता है, अपने कृत्य कार्यों की वजह से ये ना अंदर जेल के अंदर है। योगी जी ने काम अच्छे करे, जो गुनाह करेगा, गलत काम करेगा अंदर जाएगा, जिसके खिलाफ सबूत मिलेंगे अंदर जाएगा बिल्कुल। जो हमारे राज्य से खिलवाड़ करेगा, घोटाला करेगा, यूनिवर्सिटी देखिए बंद होने के कगार पे आजम खान साहब की। akhilesh yadav ने क्या करा?
वो तो कोर्ट फैसला करेगी, वो कोर्ट फैसला करेगी, वो वो सब जुडिस मामला है, उस पर ज़्यादा बात करने का कोई मतलब नहीं है।
वो कोर्ट फैसला करेगा, वो कोर्ट फैसला करेगा।
ठीक है, चलिए, आपने तो हर जगह के विकल्प खोल रखे हैं, अच्छी बात है, ठीक है, लेकिन ये बताइएगा कि आपको नहीं लगता, सच बताइएगा कि आपको नहीं लगता कि मायावती जी का जो जनाधार है धीरे धीरे वो कम होता जा रहा है, जितने ज़मीन पर पहले कार्यकर्ता दिखते थे वो कम होते जा रहे हैं, जो पार्टी कार्यालय जो कल तक गांव कूचे पर भी दिखते थे वो भी अब कम नजर आने लगे हैं।
हम्म। ऐसा है, बिल्कुल भी जनाधार कम नहीं हो रहा। क्यों? हमारे यहाँ से और भी काफ़ी काफ़ी अब मनवीर भाटी जी का टिकट हुआ है यहीं से ही बीएसपी से, वो भी बीजेपी को भी ज्वाइन कर, कर लेते, बसपा उसमें सपा में भी जा सकते थे। उनमें बीएसपी उन्होंने इसलिए ज्वाइन करी है कि वो एक सच्ची पार्टी, ईमानदार पार्टी है और रोजगार देने वाली पार्टी है।
ठीक है, चलिए, तेल का दाम क्या चल रहा है, भाव क्या चल रहा है तेल का?
तेल का सर एक सौ चार रुपये है कुछ।
एक सौ चार रुपये चल रहा है, तो एक सौ चार रुपये में तो फिर बड़ा समस्या होती होगी।
हाँ वो तो होती है ना
मुस्कुरा कह रहा है, समस्या होती है तो
सर, समस्या है तो है।
बीजेपी वाले हैं, फिर कौन से वाले हैं?
नहीं नहीं, akhilesh yadav.
अखिलेश वाले हैं, फिर भी मुस्कुरा के तेल डलवा रहे हैं। बढ़िया,
तो क्या करें, बदल थोड़ी देंगे अब जो ऊपर
बदल क्यों नहीं देंगे, अभी मौका है, दो हज़ार बाईस में मौका है, चौका मार दीजिए,
तो मौका है तो देंगे वोट।
मौका है तो वोट दे देंगे।
ऐसा है पानी से गाड़ी चलवा लगो।
बिल्कुल।
लेकिन फिर अच्छा वोट देंगे तो फिर लगता है कि तेल वेल में कुछ दाम में कमी आएगी, कुछ होगा।
देखो ये तो नहीं, यादव नहीं है।
यादव हैं, अच्छा ठीक है, चलिए, तो लगता है कुछ
नहीं नहीं, akhilesh yadav है तो यादव ही हो, ऐसा थोड़ी है।
नहीं, नहीं होता यार, बात करती, बात लगती है। हाँ,
होता है ना, दिमाग लगाने वाली बात नहीं, वो तो काम पर होता है, कौन पार्टी कैसा काम कर रही है, जो अच्छा काम करेगी उसी को वोट देंगे।
एक्सप्रेस वे से गाड़ी लेकर आए हैं क्या अभी?
नहीं नहीं नहीं
बढ़िया, खुश लग रहा है, काम होता है, काम होता है।
नहीं, हम तो खुश ही रहते हैं वैसे, हम तो नोएडा।
हाँ चलिए, तो क्या मतलब क्या क्या आपने काम, मतलब जनता क्या समझती है, क्या akhilesh yadav ने क्या काम कराया जिनको लेकर जनता खुश नजर आती
देखो akhilesh yadav ने काम तो खैर बहुत सारे किए, लेकिन हम ये जानना चाहते हैं बीजेपी ने क्या काम किया है, मतलब
है?
हाँ, बीजेपी ने कौन सा काम किया है? पर akhilesh yadav को तो छोड़ो, इतने से हम हम्म, छोड़ो छोड़ो एक्सप्रेसवे का तो छोड़ दो।
akhilesh yadav ने एक्सप्रेस वे बनवाया, तो योगी जी ने भी तो आप बता तो रहे हैं तेल का दाम बढ़ा दिया, तो चल ही नहीं पाएंगे एक्सप्रेस वे पे, बढ़िया है।
हाँ तो हाँ तो वही है, akhilesh yadav ने भी जो भी किया होगा उसके सरकार में कम से कम तेल के दाम तो नहीं बढ़े थे ना।
लेकिन समस्या ये आ रही है कि जो समाजवादी पार्टी थी उसमें से एक चाचा जी हैं वो भी निकल गए, तो शिवपाल सिंह यादव जी, तो शिवपाल सिंह यादव जी कह रहे हैं, उनके लोग कहते हैं कि वो असली समाजवादी हैं। तो अब बताइए इसमें आप लोग कहीं टूट तो नहीं रहे हैं कि किसको देना है, किस तरफ जाना है?
नहीं नहीं, इसमें हम टूट नहीं रहे हैं, हम तो akhilesh yadav को देंगे।
अखिलेश वाले हैं आप, बिल्कुल, उनसे कोई मतलब इफ और बट वाली सिचुएशन नहीं है, सीधे akhilesh yadav पर ठप्पा टप्पा है। हाँ चलिए ठीक है, आपका नाम भैया बता दीजिए जरा।
जी जी।
कन्हैया कुमार।
तो कन्हैया जी फिर क्या है, क्या लग रहा है माहौल कैसा, क्या बता रहा है?
Yogi जी आएंगे।
Yogi जी आएंगे? अरे एक पल बिल्कुल बाजू में एक मीटर की ज- वो नहीं होगी, जगह नहीं होगी, वो सीधे बोल रहे हैं कि अखिलेश जी आ रहे हैं, वो आप कह रहे हैं Yogi जी आ रहे हैं।
Yogi जी आएंगे सर।
Yogi जी आएंगे पक्का? ठीक है, तो फिर यही बात है, यही बात रही फाइनल।
Yogi जी, Yogi जी, Yogi जी, Yogi जी,
akhilesh yadav, akhilesh yadav, akhilesh yadav,
Yogi, Yogi, Yogi,
Yogi.
akhilesh yadav, akhilesh yadav, akhilesh yadav जिंदाबाद, akhilesh yadav जिंदाबाद।
Yogi, adityanath, ठीक है।
चलिए ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। कभी भी, कभी भी किसी को दबाना नहीं चाहिए। आप भी दबी जबान में कह दीजिए मायावती जाएंगे, कह दीजिए।
ऐसी कोई मायावती जिंदाबाद।
चलिए ठीक है, तो फिर बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए, बहुत अच्छी बातचीत रही, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए। तो जैसा कि कार्यक्रम में बता दूं कि ये बिसरख गांव है, जो कि आज कौन सी तारीख है ये आपको पता है, दशहरे का दिन है, पूरा देश विजयदशमी का त्यौहार मना रहा है, जगह जगह रावण का पुतला दहन किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि ये बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक है। लेकिन ऐसे में ये गांव ऐसा है जहां पर आज पुतला दहन नहीं किया जाता, रामलीला का मंचन नहीं किया जाता, क्योंकि ये रावण की जन्मस्थली बताई जाती है। ऐसे में क्या कुछ था यहाँ पर, हमने काफी लोगों से बातचीत की, राम मंदिर के अंदर भी गए, मंदिर के अंदर हमने आपको गुफा भी दिखाई, एक्सक्लूसिव तस्वीरें भी दिखाई, लोगों से भी बातचीत की और राजनीति में क्या कुछ निकलकर सामने आने वाला है उस पर भी चर्चा की, उस पर भी बातचीत की। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद।